Hello Everyone, Good Morning to all of you, Welcome to Logic Bald Sharlah Friends, आज है Sunday, इस वीडिो में हम cover करने वाली है वीक दी करांड अफेयस तो last week के सभी important questions को इस वीडिो में हम cover करेंगे तो friends, वीडियो को शुरू से अंतर दक फूरा देखे Г neben the world तो आएए फ्रेंट्स आज के इस important session को शुरू करते हैं एक first question सी तो पहला question है देखिए Who has been appointed as a director of NTPC? तो अभी NTPC के निदेशक के रूप में किसे न्यूक्त किया गया है? सही answer है रवींद्र कुमार तो फ्रेंट्स रवींद्र कुमार जो है अभी NTPC के बने हैं डायरेक्टर NTPC की बात करते हैं तो इसका पूरा नाम है National Thermal Power Corporation स्थापना कवो इसकी 7th of November 1975 को Headquarter है इसका New Delhi में और NTPC के Chairman कौन है? गुर्दीप सिंग अगला question In which state will the country's first semiconductor fab be established? तो देश का पहला जो semiconductor fab है ये किस राजय में स्थापित किया जाएगा? तो इसे स्थापित किया जाएगा फ्रेंट्स गुजरात स्टेट में ये जो semiconductor fab है इसे build कौन करेगा तो इसे Tata Group बिल्ड करेगा और इसमें collaboration किसके साथ किया गया है? पावर चिप ताइवान के साथ और इसे गुजरात के धुलेरा में जो है से stabilized किया जाएगा? Next question है What is the rank of India in the international IP index 2024? फिर्ट्स बात करते हैं अंदराष्टे आईपी सुचकांक की तो इसमें भारत का स्थान किया है तो इंडिया को इसमें स्थान मिला है 42 number तो इंडिया जो है 42 फे स्थान पे है इस index में top किया है United States ने और इसका ये कौन सा edition है 12th edition next question by which year will India establish its own space station in space भारत जो है किस वर्ष तक अपना खुद का space station अंतरिक्ष में स्थापित करेगा तो इंडिया जो है 2035 तक अपना खुद का space station को set up करेगा ये initiative का लेने का में उदेशे क्या है कि universe के जो exploration है यानि उसकी जो उन्नत खोज है उसको और भी सुविधा जनक बनाना next है trilateral coastal guard exercise 2316 started in Maldives देखे ये trilateral coast guard exercise है जिसका नाम है 2316 और ये exercise कहां पे शुरू हुई मालदीब में question में पूचा है which of the following countries is not taking part in the exercise कौन सा देश जो है सभ्यास में भाग नहीं ले रहा है तो इसमें जो है नेपाल जो है वो इसमें part नहीं ले रहा है और ये जो 2316 exercise है ये कहां पे हो रही है तो ये हुई है कहां पे मालदीब में तो तीन कंट्रीज ने जो है इसमें भाग लिया है तीन कंट्रीज ने इंडिया श्री लंका और मालदीब ठीक है फ्रेंड्स और इसमें इंडिया के दो ships के नाम यादखी का जिन्होंने इस exercise में भाग लिया है एक ship का नाम है समर्त और दूसरे ship का नाम है अभीनव next is the three day international गीता महसव will begin from March 1st at which place तीन दिन का देखे अंतराश्टे गीता महसव है और ये कहां पे शुरू हुआ है तो ये महशव शुरू हुआ है कॉलंबो में इसकी announcement की थी विदूर विक्रम नायके ने जो की minister है बुद्धीस administration के तो श्री लंका में जो religious और culture affairs है उसके minister है इन्होंने जो है इसकी announcement की next question है mobile world congress 2024 ये कहां पे शुरू हुआ है तो mobile world congress शुरू हुआ था 26 परवरी को और friends ये शुरू हुआ है कहां पे बारसिलोना में इस पार इस world congress की theme क्या रही थी तो friends theme याद रखेंगे future first इसमें देखिए जो ये पूरा event हुआ था इसमें अलग-अलग companies आई थी जो भी latest product है जो भी उनके latest innovation है उसको जो है इस पूरे event में showcase किया next question the first ever maharashtra MSME defense expo inaugurated in which city पहली बार देखिए जो maharashtra MSME defense expo है इसका उद्गाटन किस शहर में हुआ है तो इसका उद्गाटन हुआ है पुडे शहर में इस expo में देखिए participate किया from the armed forces defense public sector तो जो भी सशश्टुबल है जो रक्षा सार्व जोनी छेतर के उपकरम है और जो भी ordinance factories है उनकी भागेदारी यहाँ पे देखी गई इस expo में D.I.D.O. ने जो है यहाँ पे अपने अलग-अलग types के rockets को showcase किया जो कि यूस किये गए बाइदा पिना का multi-barrel rocket launcher system at the expo Next question In which country will the SAFF under 16 women's championship be organized? तो SAFF under 16 महिला championship का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो यह championship जो है start हो गई है और यह हुई है कहाँ पे नेपाल में देखे शुरू हुई है पहली बाद जो है championship को organize किया चाह रहा है March 1st लेकर 10th of March तक यह पूरी championship चलेगी इस championship की बात करें तो 23 member India team की जो है इसमें announcement की गई Next is senior PMLN leader Mariam Nawaz has become the first ever woman chief minister of which province in Pakistan So Mariam Nawaz की बात करें तो यह Pakistan के किस प्रांत की पहली महिला मुख्यमंत्री बन गई है तो यह बनी है पंजाब चोके पाकिस्तान का एक प्रांत है देखे वहां की बनी है यह पहली woman chief minister Next question who inaugurated India's longest cable stay bridge सुधर्शन सेतु इन गुजरात द्वारका गुजरात के द्वारका में भारत के सबसे लंबे cable आधारित पुल जिसका नाम है सुधर्शन सेतु इसका उद्गाटन किस ने किया है तो सुधर्शन सेतु का उद्गाटन किया है प्रधानमंती नरेंदर मोधी जी ने Next question है नवी गेट भारत पोर्टल recently seen in the news is launched by which ministry So नवी गेट जो भारत पोर्टल news में रहा था यह किस मंत्राले ने launch किया गया इसे launch किया है ministry of information and broadcasting के द्वारा इसे launch किया गया है Next question इनका जो है देखे अभी निधन हो गया यह किस state के रहे थे former chief minister तो मनुहर जोशी की बात करें यह रहे थे former chief minister महराष्ट राज्य के महराष्ट राज्य के यह chief minister रहे थे 1995 से लेके 1999 तक और इसके लावा यह लोकसुभा के speaker भी रहे थे 2002 से लेके 2004 तक मनुहर जोशी के बारे में एक और most important बात याद रगे यह महराष्ट के पहले non-congress chief minister बने Next question So लदा मंगेशकर बुरिसकार से सम्मानित किसे किया गया है सुरेश वातकर को महराष्ट के chief minister एकनात शिंदे और यहां के जो deputy chief minister है देवेंदर फडनाविस इन्होंने जो है इन awards को present किया है सुरेश वातकर की बात करती है तो इन्हें 2021 में देखिए पदमशी से भी जो है सम्मानित किया गया Next question है National Science Day was celebrated on which day तो राष्टे विज्ञान दिवस की बात करेंगी किस दिन मराया जाता है तो ये मराया जाता है 28th फरवरी को इस जिन देखिए सर सीवी रमन चंदरशेकर वेंकटा रमन जिनको सीवी रमन के राम से भी जानते हैं उन्होंने डिस्कवरी की अराउंस्मेंट की दी जो की दी रमन इफेक्ट और इस डिस्कवरी के लिए सीवी रमन को नोबल प्राइस भी मिलाता कब 1930 में इस बात देखे 2024 की इसकी थीम रही इंडी जीनियस टेक्नलोजीज फॉर विक्सित भारत नेक्ट कोशन देखे फरवरे 2024 में FATF ने युनाइटे अरब एमिरेट्स को अपनी ग्रे लिस्ट से रिमूफ किया है वेर इस दी हेड़क्वाटर ओफ FATF तो FATF का जो मुख्याले है ये है फ्रेंट्स पैरिस फ्रांस में FATF के स्थापना हुई थी 1989 में पूरा नाम है इसका Financial Action Task Force मेंबर्स ने इसके 39 और प्रेजिडेंट है टी राजा कुमार विश्वयपाय संगतन के मंतरी स्तरिय समेलन का कौन सा संस्क्रण अबुदाबी में शुरू हुआ है तो इसका हुआ है 13th edition अकॉर्ण टेके अकॉर्ण टो दी ग्लोबल इन्वेस्टमेंट एडवाइसरी फिर्म जिसका नाम है जैफ्रीज तो जैफ्री के अनुसार इंडिया जो है कौन सी इयर तक तीसरी लार्जेस्ट एकोनोमी बन जाएगा तो इंडिया जो है 2027 तक बन जाएगा थर्ड लार्जेस्ट एकोनोमी और इसमें इंडिया जो है पीछे किसे चोड़ देगा जापान और जर्मनी को पंकर चुदाश्री को 2006 में इंडियन कवर्मेंट ने पदमश्री से संबानित किया है So जो BSFT है उसने पूरवी राज्य में स्टार्टप एकोसिस्टम को बढ़ाने के लिए जो है अभी किस संगटन के साथ में किया एक समझोते ग्यापन पर हस्ताक्षर तो ये समझोता किया है सिढबी के साथ मिलकी सिढबी सब्सीपेले बिहार की बात करें तो कैपिटल पटना है चीफ मिनिस्टर नितीश कुमार है यहां के डेपटी चीफ मिनिस्टर है समरच चौधरी और विजे कुमार सिंहा गवर्नर है राजेंदर विश्वनाद अर्लेकर सिद्बी का पूरा नाम है Small Industries Development Bank of India फॉर्म हुई सिद्बी 2 April 1990 को हेटकौर्टर लखनौ में है चेर्मेन इसके शिवा सुब्यमन्यम रमन अगला कोशन है Who has been appointed as a director in the Department of School Education and Literacy under the Ministry of Education तो स्कूल सिक्षा और जो साक्षरता विभाग है इसमें निदेशक के रूप में किसे न्युक्त किया गया है तो इस पे अत्पर अपॉइंट हुए है सुनेल शर्मा सुनेल शर्मा जो है Fancy Inner Revenue Service Officer है 2010 बैच की Next question देखे Ministry of Steel की बात करें तो इसमें Deputy Secretary कौन बनी है इस पात मंत्राले में उप सचिव के पद पर न्युक्ती हुई है किसकी नितिन जैन की नितिन जैन जो है ये Inner Revenue Service Officer है 2011 बैच की और अभी मार्श 2025 तक के लिए इनको चुना गया है Next question So जो भारी उद्योग मत्राले है देखे उसमें निदेशक के रूप में निक्त किया गया है सुरेश्वर बोनाल को Next इंडिया ने देखे अभी आर्चरी एश्यकप जो 2024 हुआ था उसमें 14th medal जीते तोटल और ये एश्यकप हुआ था बगदाद इराक में 14th में से अगर हम बात करें कौन-कौन इंक्लूड है किते किते medal तो इसमें देखे है 9 तो गोल्ड मेडल है 4 है सिल्वर और 1 है ब्रॉंस मेडल तोटल मेडल कितने होगे इंडिया के 14 यहाँ पे देखे status of leopards in India जो रिपोर्ट आई उसके बारे में दो statement है इनमें से कौन सा statement correct है पहले statement दिया है कि 2018 से 2022 तक जो leopards की numbers है उसमें 2000 से भी जादा का increasement हुआ और second statement है कि leopards की जो highest population है वो record की गई है मध्य प्रदेश में इन दोनो statements में से देखे जो सही statement है वो सिर्फ है second वाली second वाली only जो statement है वो बिलकुल correct है क्योंकि जो numbers increase हुए है न वो thousand से जादा increase हुए है और यह जो report है इसे release किस ने किया environment minister भुपेंदर यादव ने सबसे जादा leopards की संख्या जो है वो कहापी है मध्य प्रदेश में next question है national birth defect awareness month 2024 was launched by whom तो यह जो राष्टे जन्म दोश जागरुकता महा है इसे शुरू किया है किसने नीती आयोग ने और इसकी theme क्या रखी गई breaking barriers inclusive support for children with birth defects नीती आयोग की formation हुए थी 1st of January 2015 को headquarter New Delhi में है chairperson है Modi ji vice chairperson है suman berry CEO है VBR subya mannyam next question former prime minister brian mulroni passed away recently at the age of 84 इनका भी निधन हुआ यह किस country के थे prime minister तो यह रहे थे Canada के प्रदान मंत्री और Canada के यह 9 बार रहे थे prime minister next who has been appointed as a chairperson and independent director of P.U. Payments Private Limited तो जो P.U. Payments Private Limited है इसकी अध्यक्ष के पत पर न्युक्त किया गया है रेनू सूद करनाड को next अजे कानवाल देखिए अभी किस small finance bank के 3 साल के लिए बने MDCO तो अजे कानवाल की बात करें यह जन small finance bank के बने है MDO CEO जन small finance bank लिमिटेट के सापना 2018 में हुई और इसका headquarter है Bengaluru में next who has been appointed is a director general of national security guard तो जो राष्टी सुरक्षा गार्ड है इसके महानिदेशक के रूप में निक्त किया गया है दलजीत सिंग चौधरी को दलजीत सिंग आपना हुई थी 16 October 1984 को headquarter located है New Delhi में next question in February 2024 who became the first Indian citizen to receive an honorary knighthood from United Kingdom's King Charles III UK के जो King Saint Charles III उनसे मानद knighthood प्राप्त करने वाले पहले भारते नागरे कौन बने है Sunil भारती मित्तल Sunil भारती मित्तल को ये honor इसलिए दिया गया उनका जो contribution है किस चीज में इंडिया और UK के मध्ये जो व्यापारिक संबंध है जो business ties है उनको मजबूत करने में उनको stronger करने में उनका जो contribution है उसको recognize करते हैं उनको knighthood की जो पाधी है वो दी गई next question है national NGO day celebrated on which day अच्छा NGO day को अगर आपको याद हो days हो theme वाली वीडियो जिसमें हमने tricks ने याद किया था उसमें हमने इसको ऐसे याद किया था कि NGO जो है वो सातो दिन दोनो time काम करता है तो 27 फरवरी को मनाया चाहता है national NGO day और देखी इसका main purpose क्या है कि जितनी भी non-governmental या non-profit organization है उनको मानेता देना उनका संभान करना इसकी theme कहा रही 2024 की building a sustainable future the role of NGO in achieving the sustainable development goals next which edition of the joint military exercise dharmagardian तो धर्मगारजन exercise जो है कि इंडियन आर्मी और जापान की self-defense force के बीच हुई इसका कौन सा संसक्रण आयोजित किया गया तो देखी इसका हुआ 5th edition एक और question कि धर्मगारजन अभ्यास हुआ कहां पे राजस्तान में और इसमें Indian contingent को represent किया था राजपुताना Rifles की Battalion नी Next question Who has inaugurated the भारत TX 2024 at भारत मंधपम in New Delhi नई दिल्ली के भारत मंधपम में जो भारत TX 2024 है इसका उद्गाटन किया है किसने तो इसका उद्गाटन किया प्राइम मिनिस्टर नरींत्र मोधी जीनी Next question Who laid the foundation stone of the first railway station of Sikkim State Sikkim Rajay के पहले railway station के अधाशिला किसने रखी आंसर है प्रिदानमंती नरेंदर मोधी जीनी इसका जो पहला phase है उसमें दिखिए सेवो के से रेंगपो तक का जो railway structure है उसको डेवलप किया जाएगा फिर second phase में आएगा रेंगपो से गंगटोक तक और third phase जो है इसमें रहेगा गंगटोक से नातुला इसको तीन phase में complete किया जाएगा station को Next question है Which state government has launched Savera program Savera कारिक्रम को शुरू किया है किसने हरियाडा state ने Savera program का मीन परबस किया है कि जो breast cancer है उसको early detect करना उसको शीगर पता लगाना और उसकी रोक थाम करना तो इसी परबस से शुरू किया गया Savera program हरियाडा से शुरू किया है तो हरियाडा की capital चंडीगर है चीफ मिनिस्टर है मनुहर लाल खटर और गवर्नर है बंडारू ततात्रिया Next है Who has been appointed is a director in the Ministry of Physical Development and Entrepreneurship Kaushal Vikasur Udhamitah Mantralya में निदेशक की रूप में निक्त किया गया है किसे ताटूंग पाडी को Next question Who is the author of the book Book का नाम है The Great Flap of 1942 How the Raj panicked over a Japanese non-invasion ये जो पुस्तक है इसकी author कौन है ये भुकली की है Mukund Panmanabhani Next in which country has the world third largest mosque and Africa's largest mosque been inaugurated तो ये दुनिया की तो तीसरी सबसे बड़ी मज़ित है और Africa की है सबसे बड़ी मज़ित अभी इसका उदगाटन किया गया है Algeria देश में So Algerian President है Abdel Marzit Tabo ने उन्होंने जो है इस mosque को inaugurate किया Next in National Industrial Corridor Development Corporation Limited इन्होंने अभी किस IIT के साथ में किया MEU Sign to Enhance the Development of Greenfield Smart Cities तो जो Greenfield Smart शहर है उनके विकास को बढ़ाने के लिए NICDS ने किस IIT के साथ में किया एक समझोते ग्यापन पर हस्ताक्षर तो इन्होंने समझोता किया है IIT दिल्ली के साथ Next is Union Minister of State Rajiv Chandrashekar has launched the Investor Information and Analytic Platform इस प्लेटफोर्म को किस इस प्लेटफोर्म को किस IIT ने डेवलप किया है तो इसे विक्सेद किया है IIT मदरास में और इस प्लेटफोर्म को launch किस ने किया ये भी याद रखेंगे राजीव चंदरशेकरनी Next is How many Astronauts have been named for India's first Manned Space Mission India का पहला जो मानव युक अंतरिक्ष मिशन है उसके लिए कितने अंतरिक्ष यात्रियों को नामित किया गया है तो इसके लिए चार अंतरिक्ष यात्रियों को नामित किया गया इनके नाम याद रखेंगा जो चार Astronauts से उनका नाम है प्रशान्त बालकृष्णन, कैप्टन अजीत कृष्णन, इसके बाद अंगत प्रताप और विंग कमांडर शुभान्शु शुकला तो चार Astronauts जो हैं वो जाएंगे कहां पे Space में जाएंगे और यह इंडिया का पहला Manned Space Mission होगा जिसका नाम है गगनियान और गगनियान को Next Year 2025 में इसको लाँच किया जाएगा Next Year 2025 की जो पहली वैदिक क्लॉक है इसे मध्य प्रदेश के कौन से शहर में इनागरेट किया गया है तो इसे इनागरेट किया गया मध्य प्रदेश के उज्जैन शहर में यह जो वैदिक क्लॉक है यह डिस्पले करेगी वैदिक हिंदु पंचांग को planetary position यानि जो ग्रहों की स्तिती है या मुहरत हो गया astrological calculations है उन सभी को ये display करेगी also ये Indian standard time और जो green which mean time है उसे भी show करेगी next India's oldest MP शफीकुर रह्मान बर्क passed away recently at the age of 94 he was related to which political party तो इनकी political party का नाम क्या था समाजवादी party और ये अभी तक के सबसे oldest MP रहे थे Parliament में next who has been in all recently appointed as a लोगपाल by President दुराप्यदी मुर्मू तो अभी इंडिया के लोगपाल कौन बने है Justice A.M. Khan Wilker ये बने हैं इंडिया के नए लोगपाल और इन्हों ने सक्सीर याने रिप्लेस किया है पिना की चंदर घोश को next है Zero Discrimination Day was observed on which day शून्य भेद्वाव दिवस ये मनाया गया है कब 1st March को So 1st March को मनाया गया है Zero Discrimination Day पहली बार ये सेलिब्रेट हुआ था 1st March 2014 को और 2024 की थीम क्या रही इसकी To Protect Everyone's Health Protect Everyone's Right Next Which country will scrap What's first Law Banning Tobacco Sale कौन सा देश है जो की तंबाको की बिकरी पर प्रदिबंध लगाने वाला दुनिया का जो पहला कानून है उसे खत्म करेगा इसे एंड करेगा New Zealand New Zealand की capital है Wellington Currency है Dollar Prime Minister है Christopher Luxon और यहा के Deputy Prime Minister है Carmel Sepuloni Next question है Prime Minister Narendh Modiji has laid the foundation stone for Isro second space port in which state Isro का दूसरा space port बन रहा है और इसके अधाशिला Prime Minister Narendh Modiji ने रखे कहां पे Tamilaladu state में जो पहला space port आप सभी जानते है कहां पे है Satish Dhawan Space Center है जो की है आंध बिर्देश के शिरी हरी कोटा में Next है What is the name of Animal Rescue Conservation and Rehabilitation Initiative इस initiative को शुरू किया है Reliance Foundation ने और इसे शुरू किया है जामनगर गुजरात में इसका नाम क्या रखा है तो इस पहल को नाम क्या दिया है One Tara इस पहल को नाम दिया है यह जो प्रोग्राम है इसमें फोकस किया जाएगा Animals के Rescue पे उनके treatment उनकी care उनके Rehabilitation कोई भी injured है देखिए उसको Rescue किया जाएगा और इंडिया या अब रोग्रोड कहीं भी देखिए किसी भी animal को अगर कोई ज़रूरत है तो उसके लिए इस center को पुरा शुरू किया गया है Next is which state government has launched the Chief Minister Universal Life Insurance Scheme मुख्यम अंति सार्वभॉमिक जीवन भीमा योशना इस योशना को किसने शुरू किया नागलेंड इस्टेट ने नागलेंड की formation हुई थी 1st of December 1963 को Capital Kohima है Chief Minister है Nephew Rio और Governor है यहां के La Ganeshan Next India's first Ammunition Missile Manufacturing Complex Unveiled by the Adani Group in which state भारत के पहले गोला बारूद Missile Wienirmand Pariser का अनावरण किस राज्य में किया गया तो friends इसका अनावरण किया गया है उत्तार प्रदेश स्टेट में और जो आर्मी चीफ है Manoj Pande और UP के Chief Minister योगी आदित्यनाथ इन्होंने जो है इसको inaugurate किया Next question है Who has been appointed as the CEO of the World Gold Council for India India के लिए World Gold Council के CEO के रूप में निक्त किया गया है किसे Sachin Jain को World Gold Council जो है इसकी सापना 1987 में हुई headquarters का है London में और CEO है इसके Dravid Tate Next question है Who has been appointed as the Director of Ministry of Women and Child Development So जो महिला बालविकास मंत्राल है है उसके निदेशक के रूप में निक्त किया गया है किसे अरकजा दास को Next question देखे Jain Nicole Lofty Eaton इन्होंने अभी History क्रेट करी है और इन्होंने T20 International में सबसे fastest century यह सबसे तेज शतक बनाकर इतिहास रचा यह किस देश से है यह तो Lofty Eaton जो है यह है नामीबिया देश से इन्होंने जो रिकॉर्ड ब्रेक किया है इससे पहले यह रिकॉर्ड था नेपाल के कुशल मल्ला के नाम उन्होंने 34 बॉल्स में अपनी century कंप्लीट करी थी लेकिन अगर बात करें जैन निकोल की इन्होंने सिर्फ 33 बॉल्स में कंप्लीट की अपनी century तो फ्रेंट्स देखे यहां हमारे weekly current affairs के questions तो कंप्लीट हो गए है जिसमें हमने cover करें है total 55 questions so now your time कि 55 में से friends आपका score कितना आया है इसको आप लोग हमें जल्दी से comment करके बताएं और daily current affairs के सासत आप लोग weekly भी जरूर follow करी और इसके लावब देखे फरवरी की जो monthly CA की videos है वो भी अब आपको मिल जाएंगे जिसका पहला पांट आपको आज ही मिल जाएगा तो उनको भी देखें जिससे आप अपने पूरे मन के current affairs को भी easily revise कर सकें Thank you so much for watching this video